My friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Feathers. Feathers के जो प्रकार होते हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। Feathers को हिंदी में पिच कहते हैं और Feathers बर्ड्स में पाई जाने वाली संरचना है। इन Feathers की मदद से ही बर्ड्स वायवीय अनुकूलन के लिए अनुकूलित होते हैं, उड़ने में सक्षम होते हैं और इनके शरीर का तापमान नियमन करने में भी मदद कर पाते हैं। यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के Feathers आपको दिखाए गए हैं, आपने देखे भी होंगे। अपने चारों तरफ जो बर्ड्स हैं उनके टूटे हुए पंख आपको आसपास कई बार देखने को भी मिलते हैं। तो ये कई प्रकार के Feathers होते हैं, इनके रंग अलग-अलग होते हैं, इनके आकार अलग-अलग होते हैं, इनकी बर्ड्स के ऊपर स्थिति अलग-अलग होती है, इनके जो कलर हैं उसके आधार पर ये कई प्रकार की कम्युनिकेशन भी करते हैं। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं टाइप्स ऑफ फेदर के बारे में। Feathers क्या होते हैं इसको हम समझते हैं। The feathers are characteristic of bird. Feathers birds का मुख्य लक्षण होता है, यानी यह जो Feathers जो स्ट्रक्चर है वो सिर्फ बर्ड्स में ही पाए जा रहे हैं, किसी और दूसरे ग्रुप में, एनिमल्स ग्रुप में नहीं पाए जाते हैं। ये हम पूर्व वीडियो में जान चुके हैं कि Feathers वास्तव में क्या हैं और एक टिपिकल फेदर की स्ट्रक्चर भी हम पढ़ चुके हैं। फेदर जो हैं वो डेरिवेटिव है ऑफ एपिडर्मिस। जो एपिडर्मिस होता है उसका व्युत्पन्न माना जाता है। The feather, beak and claw, feathers का निर्माण, बीक का निर्माण एंड क्लो का जो निर्माण होता है are made by beta keratin protein. यानी एक्चुअली जो ये स्ट्रक्चर है जो कि प्रोटीन से मिलकर बनी हुई है। Feathers बर्ड्स में विंग का निर्माण करने में मदद करती है। वास्तव में ये विंग को हम फेदर नहीं कहते हैं, फेदर के द्वारा विंग्स का निर्माण किया जाता है और बर्ड उसमें उड़ने में उनको मदद मिलती है। फेदर आर लाइट, ये फेदर जो होते हैं हल्के होते हैं, इलास्टिक होते हैं एंड वाटरप्रूफ होते हैं। फेदर के हल्के होने से बर्ड्स को वायवीय अनुकूलन में भी मदद मिलती है, एरियल एडप्टेशन है, क्योंकि हल्के होंगे तो इनको वजन में, शरीर का वजन कम रहेगा ताकि हवा में आराम से कम एनर्जी के साथ में उड़ पाएँ। इसके अलावा feathers are use in thermal insulation, communication, protection and in flight. ये सभी कार्यों में फेदर मदद करते हैं। अब हम समझते हैं टाइप्स ऑफ फेदर के बारे में।
टाइप्स ऑफ फेदर यानी अलग-अलग प्रकार के जो Feathers पाए जा रहे हैं उसको हम समझते हैं। जब आप एक सामान्य बर्ड्स देखते हैं, कोई चिड़िया आप देखते हैं, तो उसमें आपको विंग्स दिखाई देते हैं, बड़े-बड़े उसके पंख दिखाई देते हैं। उन पंखों का जो निर्माण होता है वो Feathers के द्वारा होता है। इसके अलावा आपने बर्ड्स की पूंछ भी देखी होगी, टेल पार्ट भी देखा होगा, टेल पर भी Feathers पाए जाते हैं। इसके अलावा उसके शरीर के प्रत्येक भाग पर वहाँ पर Feathers पाए जाते हैं। कुछ जहाँ पर फेदर नहीं पाए जाते हैं उसको हमने एप्टेरिया नाम दिया था, और जहाँ पर फेदर पाए जा रहे हैं उसको टेरिले नाम दिया गया है। समझते हैं टाइप्स ऑफ फेदर के बारे में। In birds different types of feather are present. अलग-अलग प्रकार के Feathers प्रेजेंट होते हैं बर्ड्स में। इनका आधार on the basis of their forms, इनका रूप कैसा होगा, दिखने में कैसे होंगे, इनके कार्य क्या होंगे, एंड लोकेशन और उसकी स्थिति क्या होगी, उसके आधार पर हमने Feathers को अलग-अलग भागों में अलग-अलग डिवाइड किया गया है। तो Feathers हैं जिसमें सबसे पहले जो फेदर है रेमिजेस, रेमिजेस फेदर, सेकंड है रेक्ट्राइजेस फेदर, थर्ड है कवर्ड्स फेदर, फोर्थ है कंटूर जिसको पेन्ने भी कहते हैं Feathers, फिफ्थ है फिलोप्लूम जिसको हेयर या पेन, पिन Feathers भी कहते हैं। ये इसके अलग-अलग नाम हैं। डाउन या जिसको प्लूमूल्स फेदर भी कहते हैं, powder down feathers, rictal bristles feather. इसके अलावा कुछ और भी स्पेशल टाइप के Feathers पाए जाते हैं। अदर Feathers के बारे में हम उसमें बात करेंगे। इसमें सबसे पहले जो तीन हैं, फर्स्ट जो थ्री हैं, रेमिजेस, रेक्ट्रिसेस एंड कवर्ड्स, ये तीनों फ्लाइट और क्विल Feathers कहलाते हैं, क्योंकि ये फ्लाइट में बर्ड्स को उड़ने में, फ्लाइट करने में मदद करते हैं। यहाँ पीजन का एक शरीर में एक विंग का यहाँ पर आपको ये विंग दिखाई दिया गया है और टेल पार्ट में भी आपको कुछ Feathers आपको दिखाई देंगे। इन सबको हम अभी डिटेल से जानेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो फ्लाइट Feathers हैं उनके बारे में। तो फ्लाइट Feathers कौन-कौन से हैं? एक है रेमिजेस, सेकंड है रेक्ट्रिसेस एंड थर्ड है कवर्स।
ये तीन जो फेदर हैं ये क्विल या इनको फ्लाइट Feathers भी कहते हैं। A typically flight feathers have strong shaft. हम ये जान चुके हैं कि शाफ्ट क्या होती है। जो, जिस पंख जिसका निर्माण हो रहा है, जिस पिच का जो निर्माण हो रहा है, जिसकी मेन जो, मेन जो सेंट्रल एक्सिस है उसको हम शाफ्ट कह रहे हैं। तो जो टाइपिकली फ्लाइट Feathers हैं, मीन्स जो ये हम यूँ कह सकते हैं कि जो तीनों Feathers हैं इनमें जो बीच वाला जो भाग होगा वो मजबूत भाग होता है। The characteristics of these feather are present of barbules. इनका जो मुख्य लक्षण होता है, इनके Feathers में बारब्यूल्स पाए जाएंगे विथ एन इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट, एक दूसरे से इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट के रूप में पाए जाते हैं। एक टिपिकल Feathers की हम स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं, पूर्व वीडियो में हम ये जान चुके हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं रेमिजेज के बारे में। रेमिजेज ये एक प्रकार का फ्लाइट फीदर है। Flight feather of wings are term pinions और रेमिजेज। जो फ्लाइट फीदर हैं जो कि विंग्स के ऊपर पाए जा रहे हैं, पंखों के जो ऊपर पाए जा रहे हैं, उसको पिनियंस या रेमिजेज कहते हैं, या इसको विंग क्विल्स भी कहते हैं। अगर रेमिजेज की सिंगुलर फॉर्म कहें तो रेमेक्स कहते हैं। मीन्स सबको मिलाकर हमने जो पंखों के ऊपर जो फेदर पाए जा रहे हैं उसको हमने नाम दिया है पिनियंस या रेमिजेज या विंग क्विल। ये अलग-अलग नाम दिए गए हैं। रेमिजेज यानी सिर्फ अगर फेदर के सिर्फ सिंगल यूनिट को लें तो उसको हम रेमेक्स कहते हैं। इन पीजन, कबूतर, हम जो स्टडी कर रहे हैं उसमें टिपिकल के रूप में हम एक सैंपल के रूप में हम कबूतर को ले रहे हैं, पीजन को ले रहे हैं। In pigeon 23 remiges are attach to hinder border of each wing. यहाँ पर जो विंग का जो भाग है, ये जो भाग विंग का दिया हुआ है, इसका पंख का जो भाग है, इसमें 23 रेमिजेज पाई जाती है। मीन्स 23 रेमिजेज यानी जो फेदर हैं वो पाए जा रहे हैं, रेमिजेज प्रकार के फेदर पाए जा रहे हैं और इनकी संख्या 23 हो गई। इन 23 का जो अरेंजमेंट होता है वो किस प्रकार से होता है उसको हम समझते हैं। 11 of them attached to hand are called manual और प्राइमरीज रेमिजेज।
इसको समझें उससे पहले जो इसका फोर लिम्ब है, यानी जो पंखों में जो रूपांतरित वाला जो भाग है उसको हम उसकी बोन की स्ट्रक्चर देखते हैं। यानी हम यूँ कहें कि आगे वाले जो हाथ हैं उनको देखते हैं। ये हो गया ह्यूमरस, हाथ वाली हड्डी, ये रेडियस, ये अल्ना बोन हो गई। इसके बाद में जो भाग है उसको हम मेटाकार्पल भाग कहते हैं। ये है मेटाकार्पल वाला भाग होता है। यहाँ मेटाकार्पल के साथ में जुड़ी हुई एक डिजिट जुड़ी हुई रहती है। इसके बाद में इनके जो फेलेंजेज है वो पार्ट आता है, जिसमें प्रोक्सिमल फेलेंज डिजिट सेकंड, जो डिजिट या हम यूँ कहें फेलेंजेज जो अंगुलियाँ होती है उसका प्रोक्सिमल पार्ट और ये डिस्टल पार्ट सेकंड डिजिट का या सेकंड फिंगर का यूँ कह सकते हैं। जो सेकंड अंगुली होती है, दूसरी जो अंगुली होती है उसका डिस्टल पार्ट होता है, दूर वाला भाग होता है और ये पास वाला भाग होता है। इसके अलावा एक थर्ड डिजिट और पाई जाती है। इन्हीं के ऊपर ये पंख लगे हुए रहते हैं। यहाँ इसको इस डायग्राम में हम समझते हैं। इनकी संख्या जो इस पे लगी हुई हो रही है, यहाँ तक जो Feathers जो लग रहे हैं इनकी संख्या 23 होती है। इस 23 में से 11 of them attach to hand are called manual और प्राइमरीज रेमिजेज। जो आगे वाला जो भाग है, आगे वाला भाग का मतलब ये हो गया, ये जो भाग होता है इसको हम आगे वाला भाग कहते हैं, जिसको हैंड कह देते हैं, हाथ कह देते हैं। इसमें आप ये वाला भाग कह सकते हैं, ये जो भाग है ये बोन वाला, इससे जितने भी जो Feathers जुड़े हुए हैं उनको हमने नाम दिया है प्राइमरीज रेमिजेज, जिसमें अटैच रहते हैं। फर्स्ट इस 11 में से first four attach to second digit call digitalis. इसमें से जो शुरू के चार होते हैं, यहाँ देखो ये फर्स्ट ये बनाया हुआ है, ये first feather, second, third and fourth, ये चार जो feather हैं ये जुड़े हुए रहते हैं सेकंड डिजिट से, यानी जो सेकंड जो अंगुली है, हम यूँ कहें जो दूसरे नंबर की जो अंगुली है उसके साथ जुड़े हुए रहते हैं। क्लियर करते हैं इमेज को। सेकंड अंगुली में से कैसे अरेंजमेंट होता है इनका। Two of these are pre digitalis, इन चार में से दो तो जुड़ी हुई रहती है प्री डिजिटलिस से, Attach to distal phalanx, ये डिस्टल फैलेक्स का यानी इस वाले भाग से, यानी जो ये प्री डिजिटलिस इसको कह रहे हैं, यानी शुरू शुरू के जो दो हैं वो यहाँ जुड़े रहते हैं, जबकि second mid digit attached to proximal phalanx of second digit, दूसरे वाली जो अंगुली का जो प्रोक्सिमल पार्ट है, ये जो प्रोक्सिमल पार्ट है उसके साथ में थर्ड एंड फोर्थ, तीसरे नंबर का फेदर एंड फोर्थ नंबर का फेदर जुड़े हुए रहते हैं। ये तो बात हुई इन शुरू के जो चार Feathers जो जुड़े हुए हैं उनकी। अब हम आगे वाले Feathers को देखते हैं। The remaining seven इसके बाद में बच गए, क्योंकि ये इनकी संख्या थी टोटल इलेवन। इलेवन में से हम चार तो आ चुके हैं और सात ये हैं। Remaining seven primaries attach to metacarpal region, ये मेटाकार्पल रीजन के साथ में जुड़े हुए रहते हैं, इनको मेटाकार्पल्स कहते हैं, including one eight digital connected with the third digit. इनमें से एक थर्ड जो डिजिट है, थर्ड वाला जो भाग है, जैसे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, ये थर्ड का भाग होता है, ये थर्ड डिजिट है, उसके साथ में एक फेदर जुड़ा हुआ रहता है। इसके बाद में ये तो हो गई इलेवन की बात। अब remaining, the remaining twelve remiges connected with the forearm, जिसको हम अल्ना कह रहे हैं, आर कॉल्ड सेकेंडरीज और क्यूबिटलिस फेदर। यानी एक्चुअली जो ये इलेवन के जो Feathers हैं इनको सामूहिक रूप से हम कह देते हैं मैनुअल और प्राइमरी रेमिजेस, और ट्वेल्व से ट्वेंटी थ्री तक जो Feathers हैं इनको हम कहते हैं क्यूबिटल और सेकेंडरी रेमिजेस। तो इस प्रकार से इनकी संख्या टोटल ट्वेंटी थ्री होती है। और ये विंग फेदर कहलाते हैं क्योंकि ये विंग्स पर पाए जा रहे हैं, इनके पंखों पर पाए जा रहे हैं। इन आप किसी भी बर्ड्स का अगर विंग पड़ा हुआ हो तो आप उसकी पहचान कर सकते हैं। इन विंग की जो संरचना होगी वो इस प्रकार से होगी, यानी इसमें एक इंफीरियर अम्बिलिकस जो कि स्किन के साथ जुड़ा हुआ रहता है, एक कैलमस भाग होता है, हाइपोरेचिस भाग होता है, सुपीरियर अम्बिलिकस एक पोर पाया जाता है। ये जो सेंट्रल एक्सिस है इसको हम रैकिश और सॉफ्ट कहते हैं, और ये जो इसका डिवीज़न होता है अनइक्वल होता है, यानी इसके जो वने हैं, जो इसके जो आप इस जो साइड में बार्ब जो लगे हुए हैं वो अनइक्वल साइज़ के होते हैं। A small A small but distinct tuft of feathers called ala spuria और bustard wing is attach to pollex और थंब। इसके अलावा जो यहाँ फर्स्ट डिजिट या पोलेक्स जो जुड़ा हुआ है वहाँ से भी कुछ Feathers जुड़े हुए रहते हैं, जिसको यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे कि यहाँ से ये फेदर का पैच जुड़ा हुआ है, इसको हम कहते हैं अला स्पूरिया और बस्टर्ड विंग कहते हैं। अब हम समझते हैं सेकेंड टाइप के Feathers के बारे में, रेक्ट्राइसेज। रेक्ट्राइसेज जो फेदर हैं वो एक्चुअली जो बर्ड्स हैं उनके पूंछ पर पाए जाते हैं, टेल पार्ट पर पाए जाते हैं। इन पीजन, पीजन को हम रेफर मान के कर रहे हैं तो, सॉरी, पीजन में जो होते हैं इनकी संख्या होती है ट्वेल्व, बारह इनकी संख्या होती है। ट्वेल्व लॉन्ग रेक्ट्राइसेज, जिनको हम टेल क्विल भी कहते हैं, पूंछ के पंख कह रहे हैं हम। पंख एक्चुअली हम विंग को कहते हैं, तो फेदर का हिंदी में पिच होता है। Tail quill are arrange in a semi circle of fan like manner on the tail. ये टेल पर पाए जा रहे हैं और ये उड़ने में भी मदद करते हैं, तो ये एक प्रकार के फ्लाइट फेदर हैं। इनकी जो संख्या होती है बारह में होती है। यहाँ से आप काउंटिंग भी कर सकते हैं, ये ट्वेल्व Feathers पाए जा रहे हैं। In them of two half of one A are almost equal in size. जैसा कि हम पहले वाले में देख रहे थे, जो रेमिजेज हैं उनमें हमने देखा कि ये जो ये स्ट्रक्चर है इसकी रेक्ट्राइसेज की, इसमें रेमिजेज में इसमें इसमें तो हमें इक्वल दिखाई दे रहा है, लेकिन रेमिजेज में ये दोनों भाग हैं वो इक्वल नहीं थे। रेक्ट्राइसेज में ये दोनों भाग इक्वल होते हैं। The rectrices help in bird as a brake. ये बर्ड्स में ब्रेक करने का भी काम करते हैं, यानी शरीर, इसके शरीर को रोकने का भी काम करते हैं। And in steering the flight, और जब ये उड़ते हैं तो मुड़ने में भी ये मदद करते हैं। बर्ड्स को जैसे राइट घूमना है या लेफ्ट घूमना है, तो इस तरह से पूंछ के इन जो रेक्ट्राइसेज जो Feathers हैं उनकी मदद से ये कार्य करते हैं। In some birds use for primary for display. इसके अलावा कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें ये डिस्प्ले के रूप में काम आते हैं, मीन्स इसकी सुंदरता को बनाने से ये कम्युनिकेशन करते हैं और मेटिंग में मदद करते हैं, रिप्रोडक्शन में भी मदद करते हैं। ये रेक्ट्रेसेज की स्ट्रक्चर दिखाई गई है, इसमें भी इंफीरियर अम्बिलिकस पार्ट पाया जाता है, कैलामस हाइपोरेचिस दिखाई दे रहा है और equal parts of one A इसमें पाए जाते हैं।
अब हम समझते हैं थर्ड टाइप्स के, जिनको हम कहते हैं कवर्ड्स। कवर्ड्स नाम से हमें पता चल रहा है ये कवर करते हैं। किसको कवर करते हैं? ये जो, जो Feathers होते हैं बड़े-बड़े जो टेल के ऊपर पाए जा रहे हैं, जिनको हम नाम दे रहे हैं रेमिजेज और रेक्ट्राइसेज, इनके अंदर की तरफ और बाहर की तरफ ये पाए जाते हैं। The base of wing quill, जो विंग क्विल का मतलब ये हो गया कि जो विंग्स पर जो उड़ने वाले जो Feathers पाए जा रहे हैं उनको हम विंग क्विल नाम दे रहे हैं। Are covered by upper and under wing coverts, ये ऊपर की तरफ अपर एंड अंडर, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। नीचे का मतलब हो गया जब पंख ये पक्षी सिकोड़ता है तो इसके नीचे की तरफ वेंट्रल साइड पर ये पाए जाते हैं। जैसा कि यहाँ आपका डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है। ये तो हो गया जो ये फेदर हैं, ये हो गया रेमिजेज। रेमिजेज के आगे में, आगे में आपको और रो दिखाई दे रही है, एक पंक्ति दिखाई दे रही है, एक पंक्ति तो यहाँ पर है और दूसरी पंक्ति यहाँ पर है। ये जो दो पंक्तियों में है इसको वापस क्लियर करते हैं एक बार। इसमें जो ऊपर की तरफ जो रो है उसको मीडियन प्राइमरी कवर्ड्स कहते हैं और नीचे की तरफ है वो भी प्राइमरी कवर्ड्स है, लेकिन ये उससे बड़े होते हैं तो इनको कहते हैं ग्रेटर प्राइमरी कवर्ड्स। इसके अलावा छोटे-छोटे और भी कवर्ड्स पाए जाते हैं। यानी कवर्ड्स कहाँ पाए जा रहे हैं? जो इनके पंख हैं, पंखों का जो निर्माण हो रहा है उसके अंदर की तरफ ये पाए जाते हैं, इनके इस साइड में ये पाए जाते हैं। ऐसे ही the base of tail quill, tail का मतलब जो टेल पर पाए जा रहे हैं, जो पूंछ पर जो क्विल उनको नाम दे रहे हैं, जो टेल पर पाए जा रहे हैं, are covered by upper and under tail coverts. ये ऊपर की तरफ, यानी ये तो नीचे की तरफ हो गया, ये ऊपर की तरफ एंड इसके वेंट्रल पूंछ के नीचे की तरफ है ना, ये इस तरफ पाए जा रहे हैं। ये इनको कहते हैं अंडर टेल कवर्ड्स कहते हैं। Covert are smaller in size than quill feather. और ये जो क्विल जो फेदर होते हैं, या हम यूँ कहें जो ये मेन जो इनके फेदर हैं उनसे छोटे होते हैं। Whom they are structurally similar, लेकिन ये संरचना में इनके समान होते हैं लेकिन छोटे होते हैं, यानी ये साइज इनकी छोटी हो जाती है। They close the interstices between quill of the flight feathers. ये फ्लाइट Feathers के यहाँ बीच में इंटरस्टियस बनाने का कार्य करते हैं और help in buoyancy of the air, और हवा में इसको उड़ने में मदद करता है, हल्कापन फील कराने में मदद करते हैं।
नेक्स्ट है कंटूर फेदर, जिसको पेन्ने भी कहते हैं या पेन्ने कह रहे हैं। इसकी स्ट्रक्चर यहाँ दिखाई गई है। These feather are general covering of the body. ये जो फेदर हैं, ये जो बर्ड्स होते हैं उनकी पूरी शरीर पर नॉर्मली ये डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, सामान्य शरीर पर ये पाए जाते हैं। टिपिकल इन स्ट्रक्चर, इनकी जो संरचना होती है टिपिकल होती है, नॉर्मली होती है। Made by a central axis, जिसमें सेंट्रल एक्सिस पाया जाता है एंड वने पाया जाता है। They are smaller and woolly feathers, ये छोटे होते हैं। अगर हम रेक्टाइसेज और रेमिजेज फेदर की बात करें तो इनसे छोटे होते हैं। कंटूर जो फेदर हैं छोटे होते हैं, वुली होते हैं, ऊनी टाइप के होते हैं, हल्के होते हैं। हैविंग पुअरली डेवलप बारब्यूल्स, और इसमें बारब्यूल्स कम डेवलप होते हैं। बार्ब इजीली आइसोलेट, आइसोलेटेड। समझते हैं डायग्राम के थ्रू। ये तो देखो इसमें डायग्राम में हमें दिखाई दे रहा है ये कैलेमस है, ये इसका सॉफ्ट भाग हो गया, और इसमें जो रैकिश जो भाग होता है वो कम पतला भाग होता है, ये आफ्टर सॉफ्ट भाग होता है और इसकी वजह से ये वुली Feathers होते हैं। और जहाँ पर ये बार्ब जो दिखाई दे रही है इनके बीच में बार्ब्यूल्स नहीं पाई जा रही है, तो इनको एक दूसरे से अलग किया जा सकता है। यहाँ से इस, इन एक दूसरे को अलग किया जा सकता है, दूर दूर किया जा सकता है, सेपरेट हो जाते हैं। यहाँ से ये सेपरेट हो सकते हैं, एक तरफ जा सकता है, एक तरफ जा सकता है। Contour feathers provide, contour feathers help क्या करते हैं? A smooth surfacing to body, body को स्मूथ सरफेस प्रोवाइड करवाता है। बिल्कुल इनकी जो बॉडी होती है, इनके जहाँ जहाँ पर भी कंटूर फेदर जो पाए जा रहे हैं उसकी वजह से जो बर्ड्स हैं उनकी बॉडी स्मूथ लगती है। Reducing drag and friction resistance to motion through air, ये जो एयर का जो रेजिस्टेंस है उसको कम करने की मदद करता है, कम करता है। Give shape by overlapping of veins, birds को एक प्रॉपर सेव, शेप प्रोवाइड करता है। Make good heat conserving layer, और इसके अलावा ये हीट कंजर्व को जो ऊर्जा होती है, इस्मा होती है, उसको कंजर्व करने में भी मदद करता है। नेक्स्ट है फिलोप्लूम्स, और जिनको हेयर और पिन Feathers कह रहे हैं। ये स्ट्रक्चर में आपको दिखाई दे रहा है। ये वैसे भी एक बाल के समान, एक हेयर के समान या एक पिन के समान हमें दिखाई दे रहा है। These are small, ये छोटे होते हैं, डेलिकेट होते हैं एंड हेयर लाइक Feathers, यानी हेयर के समान होते हैं। इनके कार्य पता नहीं है।
These are sparsely distributed over the body. यह बहुत ही कम जगह पर बर्ड्स में पाई जाती है। It's consist of a short calamus, इसमें एक छोटा सा कैलमस पाया जाता है, छोटा सा एक कैलमस पाया जा रहा है। And long thread like rachis with a few weak barbs and barbules at the free tip. इसमें लॉन्ग रैकिश पाई जा रही है और वीक बार्ब्स पाए जा रहे हैं और बार्ब्यूल्स तो और भी ज़्यादा वीक होते हैं, बहुत ही कम दिखाई पड़ते हैं। तो इस तरह से ये इसके कार्य हमें पता नहीं है। नेक्स्ट है डाउन Feathers, जिनको प्लूमूल्स कहते हैं। These are small, ये छोटे होते हैं, सॉफ्ट होते हैं एंड वुली Feathers होते हैं, which different from contour feathers in the absence of rachis. इसमें जो रैकेश होती है वो नहीं पाई जा रही है। The barb are long, इसमें जो बार्ब होती है वो लंबी होती है। डायग्राम में देखो ये इतनी बड़ी इसमें बार्ब पाई जाती है, लंबी लंबी इसमें बार्ब पाई जा रही है। फ्लेक्सिबल होती है विथ शॉर्ट बार्ब्यूल्स, और इसमें जो बार्ब्यूल्स हैं ये छोटे छोटे बार्ब्यूल्स पाए जाते हैं। विदाउट हेमुलाई, और इसमें हेमुलाई नहीं पाई जाती है, मीन्स इंटरलॉकिंग नहीं होती है। Arising as a fluffy tuft from the top of the short calamus, और इनका ओरिजिन जो हो रहा है एक छोटे से, ये छोटा कैलमस भाग होता है, इसके एक भाग से इनका ओरिजिन हो रहा है। They form the natal covering, they form the natal covering of newly hatched bird providing excellent insulation. ये जो छोटे जो बर्ड्स होते हैं, जन्म, जन्मजात, जो जन्म जैसे ही बर्ड्स अंडे से जब बाहर निकलता है, जो छोटा जो बेबी होता है चिड़िया का, तो उसके ऊपर जो फेदर जो पाए जाते हैं वो डाउन Feathers होते हैं और ये इंसुलेशन का काम करता है, उनको जो ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी से बचाने का कार्य करता है। They are present in the adult, they are absent in the adult pigeon. ये एडल्ट जो पिजन होता है उनमें नहीं पाया जाता है, ध्यान रखना है, पिजन में नहीं पाए जा रहे हैं जो एडल्ट पिजन है। Being replace by permanent contour feathers, ये जो फेदर हैं, डाउन जो फेदर हैं, ये कंटोर Feathers के द्वारा रिप्लेस कर दिए जाते हैं, यानी जहाँ डाउन Feathers थे वहाँ पर अब कंटोर Feathers आ जाते हैं।
नेक्स्ट है powder down feathers present in form of special patches. ये स्पेशल पैच के रूप में पाए जाते हैं। डायग्राम में भी आप समझ सकते हैं ये डाउन Feathers है और डाउन Feathers थोड़ा मजबूत होता है, लेकिन ये जो पाउडर डाउन है ये बिल्कुल छोटे-छोटे पाउडर के रूप में हमें दिखाई देता है किसी भी बॉडी की, किसी बर्ड की बॉडी के ऊपर, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। They are simply down feathers, ये सामान्य रूप से तो डाउन फेदर ही होते हैं, और which top never develop beyond the early stage. इनमें जो ऊपर वाला जो भाग होता है ये जो ये बहुत ही कम डेवलप होता है या नहीं डेवलप होता है, and continuously break down into a powdery substances. और आगे वाला जो टॉप वाला जो भाग होता है ये कंटिन्यूसली ब्रेक होता रहता है और पाउडर के रूप में निकलता रहता है, जिससे क्या होता है, these help in, अगर किसी बर्ड्स की बॉडी के सरफेस से जुड़ा हुआ Feathers के भाग से अगर पाउडर के रूप में कोई चीज़ निकलती रहती है, बार-बार उसका रिप्लेसमेंट होता है, इसका मतलब उसकी बॉडी के साथ में जो अगर कुछ चीज़ जुड़ी हुई रहेगी वो हट जाती है, जैसे कि उसको अगर वो गंदा हो गया तो साफ़ हो जाते हैं। तो ये हेल्प करते हैं इंसुलेट the birds, birds को इंसुलेट करने में, to keep the waterproof, उनको वाटरप्रूफ बनाने में, plumage clean good condition, plumage को जो भी इनके शरीर के ऊपर जो Feathers पाए जा रहे हैं उनको क्लीन करने में, और कीप अवे पैरासाइट, और जो पैरासाइट होते हैं उनको दूर करने में, क्योंकि अगर इनकी स्किन के साथ में जुड़े हुए रहते हैं तो पैरासाइट इनकी बॉडी पर चिपक जाते हैं, लेकिन जो पाउडरी डाउन Feathers हैं उसके होने से इनको, क्योंकि ये बाहर निकलते रहते हैं पाउडर के रूप में, तो पाउडर के साथ में जो पैरासाइट होते हैं छोटे-छोटे वो भी निकल जाते हैं। अब हम समझते हैं रेक्टल ब्रिस्टल Feathers. जो रेक्टल ब्रिस्टल Feathers जो हैं वो स्पेशल प्रकार के होते हैं। These feathers are made by modify of filoplumes. जो फिलोप्लूम्स होते हैं उन्हीं का रूपांतरण ही होता है। स्टिफ हेयर लाइक Feathers, ये बालों के समान हमें दिखाई देते हैं। बर्ड्स में हेयर नहीं पाए जाते हैं। बर्ड्स में जो हमें हेयर लाइक जो स्ट्रक्चर दिखाई देती है वो एक्चुअली फेदर ही होते हैं। Each bristle has, bristle feather में क्या होता है, एक शॉर्ट कैलामस, एक छोटा कैलामस होता है, एक सौ सिलेंड्रिकल रैचिस भाग होता है, यानी एक बेलनाकार भाग होता है जिसमें कुछ few rudimentary barbs at its base, इसके बेस पर छोटे-छोटे मतलब बहुत ही कम विकसित बार्ब्स पाए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये हेयर लाइक जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है इस तरह से पाई जा रही है। इसके ऊपर जो पाए जाते हैं बहुत ही कम बार्ब्स छोटे-छोटे पाए जाते हैं।
These are seen around the base of bill. ये जो बिल होती है, चोंच जो होती है, उसके पास में पाए जाते हैं। आप फ्लाई कैचर में भी आप ये बार्ब्स आप देख सकते हो। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं, जो रिक्टल ब्रिस्टल जो feathers हैं उनको आप देख सकते हैं। जो रिक्टल, ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये एक्चुअली रिक्टल ब्रिस्टल फेदर ही है। अदर टाइप्स में टेक्टाइल और vibrissae feather present at the root of beak और अराउंड the eyes. जो चोंच होती है उसके आसपास या जो आँख होती है उसके आसपास ये पाए जाते हैं। And are best develop in nocturnal bird. और जनरली जो रात्रिचर जो बर्ड्स होते हैं जैसे कि नाइट जार, उनमें ये दिखाई देते हैं। Bristle in nightjar, eyelashes of hornbill, hornbill में जैसे आँख, जो आँख के पास में जो पाए जा रहे हैं वह जैसे wires of birds of paradise, जैसे कि पैराडाइज बर्ड में हमें वायर के समान जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है। इसके अलावा ऑर्नामेंटल जो प्लूम्स होते हैं उनका निर्माण भी अलग प्रकार के feathers के द्वारा किया जाता है। All above feathers are derive from the contour feathers. वास्तव में जो फेदर होते हैं ये कंटूर का ही मॉडिफाई रूप होता है, उसी से मॉडिफाई।